Whatsapp not showing contact name, only showing numbers. दोस्तों, क्या आपके whatsapp पर भी ये problem आ रहा है? आपका whatsapp सिर्फ नंबर्स दिखा रहा है, contact name नहीं दिखा रहा है और आप इस problem को सॉल्व करना चाहते हैं तो आप सही वीडियो पर आए हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह इस problem को सॉल्व कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, whatsapp पर कुछ सेटिंग ऑफ होने के कारण आपके whatsapp पर ये problem आता है, पर don't worry guys, आज के इस वीडियो में मैं आपको इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहेंगे। whatsapp पर इस problem को सॉल्व करने के लिए आपको सेटिंग्स एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। जैसे ही आप सेटिंग्स एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऐप्स एंड परमिशंस, तो इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप ऐप्स एंड परमिशंस के पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऐप मैनेजर, तो इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप ऐप मैनेजर के पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको whatsapp एप्लीकेशन दिखाई दे रहा है, तो इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप whatsapp के ऐप इन्फो के पेज पर आ जाएंगे। नीचे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से आपको परमिशंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, तो इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप ऐप परमिशंस के पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, allowed, camera, location, microphone, phone, SMS, storage, not allowed, call logs, contacts etcetera. तो यहाँ से आपको कॉल लॉग्स एंड कॉन्टैक्ट्स को अलाउ कर लेना है। तो यहाँ से कॉल लॉग्स को अलाउ कीजिए और कॉन्टैक्ट्स को भी अलाउ कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं अलाउड में कॉन्टैक्ट्स एंड कॉल लॉग्स आ चुका है, तो यहाँ से इस सेटिंग को अलाउ कर लेना है। उसके बाद आपको whatsapp में चले जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं अब अपने whatsapp के पेज को यहाँ से रिफ़्रेश करता हूँ तो ये problem सॉल्व हो जाएगा। whatsapp के पेज को रिफ़्रेश करने के लिए आपको चार्ट्स वाला आइकॉन दिखाई दे रहा है, उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप दूसरे पेज पर आ जाएंगे। ऊपर आपको तीन डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है रिफ़्रेश, तो इस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं your contact list has been updated.
हमने whatsapp पर सक्सेसफुली इस problem को सॉल्व कर लिया है। तो इस तरह आप whatsapp पर इस problem को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching it.